तो क्या हाल चाल है दोस्तों, आ गए एक और निक कमाल की कुछ कॉन्क्रीट टिप्स के साथ वापस। तो यार गाइस, अगर आप वीडियो इस वीडियो पे आए हो ना तो आपको मुझे पक्का यकीन है कि आप Conqueror पुश करना चाहते हो या तो आप किसी कारणवश Conqueror पुश नहीं कर पा रहे हो, तो इसमें कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। आपका भाई आ गया है कुछ न्यू टिप्स लेके, क्योंकि देखो अब मैं और यूट्यूबर की तरह इस वीडियो में नहीं बताने वाला हूँ कि आप यहाँ पे उतरो, आप वहाँ पे उतरो, आप ऐसे खेलो। तो आप अगर इस वीडियो पे आए हो ना कुछ सीखने को, तो आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, जिससे आपको कुछ इस वीडियो से हेल्प मिल सके। तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको देखो, मतलब वीडियो तो स्टार्ट ही है खैर, तो मैं स्टार्ट करने से पहले ये जो आपको रैंकिंग जो दिखा रहा होगा, एशिया का जो रैंकिंग होता है, और फ़िलहाल तो के आर वर्जन का है, तो के आर वर्जन या कहीं का भी हो रैंकिंग सबका सेम होता है। तो मैं पहले आपको रैंकिंग दिखा देता हूँ। तो जैसा कि आप देख रहे होगे कि एशिया में जो डो की रैंकिंग है 4830 है। तो मतलब आप इतना पॉइंट देख के भाग मत जाना, मतलब मैं आपको बताऊंगा कि सबसे आसानी तरह से आप, आप कैसे पुश कर सकते हो एकदम कम पॉइंट लेके। तो पहले मैं आपको दिखा देता हूँ जो पॉइंट वगैरह है। तो सोलो में आप देख सकते हो पॉइंट जो टॉप हंड्रेड में अड़तालीस सौ, तो समझ लो कि फाइव हंड्रेड का माना जाता है, तो और कम होगा। और स्क्वाड में तो कुछ ज़्यादा ही है, मतलब हम जैसों के लिए तो इम्पॉसिबल है, हम जैसों के लिए क्या ही, मतलब जो पुश नहीं करता, जो कम पॉइंट में चाहता है। तो आप एफ पी पी में देखो, अब एफ पी पी में बस पैंतालीस सौ संतानवे पॉइंट चाहिए, तो वो भी एशिया में और वो भी मतलब स्क्वाड में। तो ये आप अगर एफ पी पी खेलते हो तो आपको इतना चाहिए, तो अगर आप फाइव हंड्रेड में आते हो तो आपको और कम लेना होगा। और जैसा कि देख सकते हो डुओ में तो बयालीस सौ इक्यानवे, मतलब आप एस पहुंचते ही स्टार्टिंग में ले सकते हो Conqueror का फ्रेम। और इसी तरह आपको मैं सोलो का दिखा देता हूँ, तो थोड़ा लोडिंग हो रहा है अभी। तो सोलो में भी आप मतलब एस पहुंचते ही स्टार्टिंग में ले सकते हो, वो भी एकदम आसान तरह से। और हाँ गाइस, अगर आपको कुछ funny news वगैरह, pubg mobile के funny news कमेंट्री वगैरह देखना पसंद है तो मैं अपने दूसरे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से चेकआउट करके देख सकते हो, जिससे आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है कुछ कॉमेडी देखने में। तो उसके बाद अब मिडल ईस्ट और के आर जी पी पे देखते हैं, तो के आर जी पी में जो टी पी पी का जो रैंकिंग है वो देखो, मतलब पहले आप देखो। और हाँ, जो ज़्यादा देशभक्त मतलब बनता है तो उसके लिए भी है। तो मैं इस बार डुओ पुश करूँगा Conqueror, तो आपको कुछ टिप्स एंड ट्रिक भी बता दूंगा। तो फ़िलहाल के लिए आप हमारे चैनल को AGP GAMING को सब्सक्राइब करके रख लो, ताकि आपको कुछ टिप्स वगैरह मिलती रहे। तो जैसे कि आपको मैं रैंकिंग दिखा रहा हूँ स्क्वाड और डुओ, तो मतलब कितना कम कम रैंकिंग है तो आप सोच सकते हो। और आपका ये कोई मैटर नहीं करता कि आप किस में मतलब Conqueror push कर रहे हो, अगर आप जाते हो किसी चीज़ में मतलब आप लॉबी वगैरह में, तो वहाँ पे आपका सर्वर दिखाता नहीं है, बस आपका कॉन्करर का फ्रेम दिखाता है, जिससे कि आपके टीममेट काफ़ी इंप्रेस हो सकते हैं आपको। अगर आपके पास आरपी है तो अगर आपका टॉप पे अगर प्लेन पे नाम आता है तो भाई साहब मतलब क्या ही आपको मज़ा आएगा। तो वो सब सारी चीज़ें हैं। तो मैं क्या आर जी पी में दिखा रहा हूँ, जो सोलो का जो है एफ पी पी में रैंकिंग देख सकते हो कितना मतलब गंदा रैंकिंग है, एकदम बयालीस सौ तैंतीस का है। और तो सोच सकते हो कि अभी तो सीजन पंद्रह का एंड है, तो स्टार्टिंग में कितना कम पॉइंट चाहिए होता है, मतलब एस पहुंचते ही, तो एस के पहले तो मिल नहीं सकता, तो एस पहुंचते ही आपको एकदम कॉन्करर एकदम हलवे की तरह मिल जाएगा। और साउथ अमेरिका वगैरह और भी सर्वर में आप चेक कर ले, चेक कर लो। अगर आपको पिंग का इशू आता है तो आप इजीली मिडल ईस्ट खेलो, और मिडल ईस्ट में भी काफ़ी अच्छा खासा पिंग आ जाता है, तो आप वहाँ से भी पुश कर सकते हो। तो देख सकते हो मतलब कितना मतलब सोलो में बयालीस सौ चौवालीस का मतलब रैंकिंग चाहिए तो आप कितना इजी तरह से इस कॉन्करर को पुश कर सकते हो। तो खैर मैं तो अभी एशियाई में करूँगा, डुओ में रैंक पुश, तो जिसको भी जो भी इंटरेस्टेड है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हो, ताकि आपको कुछ मैं टिप्स एंड ट्रिक बताते रहूँ कि अगर आपको एशियाई में करना है, नहीं आपको किसी और सर्वर में करना है तो। तो देख सकते हो मतलब कितना गंदा। और ये तो बस टॉप हंड्रेड का मैं रैंकिंग दिखा रहा हूँ, तो समझ सकते हो कि फाइव हंड्रेड जो होता है उसमें अगर आप चले जाते हो तो आपको कॉन्करर मिल जाता है। तो ये मैं हंड्रेड का दिखा रहा हूँ, तो फाइव फाइव हंड्रेड में और कितना मतलब लो इसका रैंकिंग होने वाला है। तो फ़िलहाल तो मैं अभी देख सकते हो डुओ में मुझे पुश करना है, लेकिन मतलब ब्रॉन्ज पे हूँ, लेकिन मैं जैसे तैसे मतलब पुश कर लूँगा, मतलब एक दो हफ्ता तो लग ही जाएगा मेरे को पुश करने में, क्योंकि मैं काफ़ी अभी के आर वर्जन में शिफ्ट हुआ हूँ, तो काफ़ी मेरा रैंकिंग नीचे है, तो उसकी कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो हम जैसे जैसे तैसे कर लेंगे। और मैं आपको बता भी दिया हूँ कि अगर आप इंटरेस्टेड हो अगर फ़नी कमेंट्री न्यूज़ देखने में, तो मैं अपने दूसरे चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, एक बार चेकआउट करके देखना और बताना कैसा है। तो उसके बाद टीपीपी में दिखा रहा हूँ आपको रैंकिंग और एफपीपी में दिखा रहा हूँ। तो सबसे आपका इजी वे होगा एकदम एफपीपी में, जिससे कि आप एकदम दो से तीन दिन में एकदम कॉन्करर ईजिली पुश कर लोगे। जैसे कि आपको पता ही है कि मतलब कितना ज़्यादा प्लस होता है अगर आप पहले दूसरे वीक में पुश करते हो, क्योंकि वहाँ पे अच्छी लॉबी आती है। तो और सब यूट्यूबर बता दें कि रात में पुश क्या करो, तो यार मैं तो बोलूँगा कि रात में पुश करने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि मैं भी पुश करके देख रखा हूँ, मतलब रात में आपको कोई भी प्लस देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि वहाँ पे वीक लॉबी आती है और आपको किल तो मिल सकता है, लेकिन आपका जो प्लस है एकदम जीरो सा मिलता है, मतलब टॉप टेन में भी आके आपको पाँच दस प्लस मिलता है, तो उससे कोई फ़ायदा नहीं है। तो इस पे मैंने टाइम क्या होना चाहिए मतलब रैंक पुश करने का, तो उस पर एक डेडिकेट वीडियो बना रखी है, तो आप जाके चेक कर लेना, मैं एंड स्क्रीन पे लगा दूंगा वीडियो के लास्ट में।